हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यट्यूब चैनल पर तो गाईस आज की सोड़ों में हम आपको उताने वाले हैं कि अगर गूगल की सेटिंग खराब हो गई है या बिगड़ गई है तो कैसे आप सेटिंग को सईग कर सकते हैं इस ओड़ों में हम आपको उताने वाले हैं तो गाईस अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो उडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो गाईस सबसे पहले आपको मॉवाइल के सेटिंग में जाना है setting में जाने के बाद यहाँ पर मिलेगा आपको search बार इस पर click करके आपको लिकना है app अगर आप app लिकेंगे तो app list या app management नम की setting मिल जाएगी आप नीचे उपर थोड़ा check करेंगा आपको मिल जाएगा जहाँ पर सभी app रते हैं तो guys आपको इस पर click करना है किलिक करने के बाद app list पे किलिक करेंगे देखिए वहाँ पर आप आजाएंगे जहाँ पर सबी apps रहते हैं अगर यह वाले setting यहाँ पर नहीं मिल लेए सर्च बार में तो guys कोई बात नहीं आपको देखिए setting में आना है फिर आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पर एक setting मिलेगी app management, app manager या apps नाम की जहाँ पर सबी app रहते हैं तो guys आपको इस setting पे किलिक करना है फिर app list पे किलिक करना है इस पे किलिक करने के बाद आप चाहें तो सर्च बार में किलिक करके लिकेंगे अगर google तो यहाँ पर google आ जाएगा इस पे किलिक कर लेना या फिर अगर आप सर्च करने कोई प्रॉलम आ रहे हैं तो फिर आपको आजाना है थोड़ा नीचे जी पर जी पर जैसे आएंगे तो google मिल जाएगा google पर करना है click किलिक करने के बाद storage, usage और यहाँ से आपको clear case करना है और niet google, reset हो जाएगा अब आपको bIV काना है देखे यहाँ पर बाएक आने बाद यहाँ पर आप clear data यहाँ से कर सकते हैं, google को reset भी कर सकते हैं Storage या Storage जीओज़ज़ पर किलिक करके यहां से देखे Clear Data और OK कर देना है Reset हो जाएगा Clear Data हो जाएगा फिर आपको देखे Simply Buy काना है मुवाईल के Home Screen पर और अब आपको अपने मुवाईल को एक बार Restart या Reboot कर लेना है mobile के power button को दबा के रखेंगे जिससे mobile को लोग करते हैं उस second के लिए दबा के रखेंगे तो याप पर restart या reboot का option मिल जागा इस वे click कर देना है phone आप पर restart हो जागा फिर गाई सब google को open करके चला सकते हैं कोई भी problem नहीं आगा और इस तरह के से आप reset कर सकते हैं या clear data कर सकते हैं तो आज की डूम बस इतना ये वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe कर लिजिए एक प्यारा सा comment भी कर दीजिए Thank you